Hello friends, welcome back. तो फ्रेंड्स, आज का वीडियो इंपॉर्टेंट है सभी jkbose के स्टूडेंट के लिए, तो आपके लिए गुड न्यूज़ है। सबसे पहले बात करें, आपके जो एग्ज़ाम है वो जल्दी ही स्टार्ट होने वाले हैं, तो आपको अपनी प्रेपरेशन कॉन्टीन्यूसली रखनी है। आपको आपके एग्ज़ाम तक कंप्लीट आपके मॉक टेस्ट भी दिए जाएंगे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस प्रोवाइड किए जाएंगे, exam oriented question new pattern पे class 10th के, 11th के, 12th के, तो वो पूरी कंप्लीट डिटेल बाद में बात करने वाले हैं। तो चैनल से फर्स्ट टाइम जुड़े हो तो सब्सक्राइब कर लीजिए। आने वाले jobs update, jkbose regarding सारे important official update time to time मिलते रहेंगे और सबसे पहले आपको ऑफिशियल नोटिफिकेशन इस चैनल पे मिलते रहेंगे, चाहे jkbose रिगार्डिंग हो, जॉब्स रिगार्डिंग हो, चाहे jkssb रिगार्डिंग हो। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के इस वीडियो को। आपके जो एग्ज़ाम है वो कब से स्टार्ट है और आपके जो date sheet है वो कब तक आपकी वो आने वाली है। तो कल का इंपॉर्टेंट ऑफिशियल नोटिफिकेशन डिटेल में चेक करते हैं और आगे बढ़ते हैं। तो जे आ जाएगा फ्रेंड्स आपका ऑफिशियल नोटिफिकेशन, तो इसे देख सकते हो। It is notified for the all the concern stakeholder in particular jkbose is likely to conduct theory examination of class 12th, 10th and 11th। तो class 10th और 12th का कब से बोला जा रहा है, जो एनुअल सेशन है 2022 का, समर जोन जम्मू डिवीज़न का, लास्ट वीक ऑफ मार्च, यानी कि 25 मार्च के बाद आपके एग्ज़ाम class 10th और 12th के होने वाले हैं। मेरा पहले का वीडियो देख सकते हो, मैंने प्रेडिक्ट किया था आपके एग्ज़ाम कब होने वाले हैं, 25 के बाद ही होंगे, तो वही जहाँ पे होने को जा रहा है। ठीक है, जो भी आपसे बात की जाती है पूरी ऑफिशियली की जाती है, ऐसे फेक बातें नहीं की जाती। तो आपको इसी तरह इंपॉर्टेंट अपडेट फ्यूचर में भी मिलती रहेंगी, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपसे सारे इंपॉर्टेंट ऑफिशियल नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलते रहें। और 11th की बात करें, सेकंड वीक ऑफ अप्रैल में वो आपके एग्ज़ाम स्टार्ट होने वाले हैं। तो देख सकते हो 21 का ऑफिशियल नोटिफिकेशन है, joint secretary exam Jammu division 21 का ऑफिशियल नोटिफिकेशन आया हुआ है jkbose की तरफ से। तो जहाँ पे चेक कर सकते हो आप जो भी नोटिफाइड किया जा रहा है सभी को, यानी कि आपके एग्ज़ाम 25 मार्च के बाद class 10th और 12th के स्टार्ट हो जाएंगे और 15 अप्रैल के बाद class 11th के आपके एग्ज़ाम है जम्मू डिवीज़न में स्टार्ट हो जाएंगे। तो आपने अच्छे से प्रेपरेशन करनी है। अब सिर्फ आपके पास देखा जाए class 10th और 12th के पास अप्रॉक्सीमेटली 28 से 30 डेज़ भी नहीं बचे, यानी कि 26-27 डेज़ बचे हुए हैं। तो इन्हीं डेज़ में आपने प्रिपेयर करना है और अच्छे से मेहनत करके अपने एग्ज़ाम को क्वालिफाई करना है। और आपका जो सिलेबस है वो 30% रिड्यूस हुआ है, आपको 70% ही अटैम्प्ट करना है। आज के वीडियो में बस इतना ही।